सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के भी लिंक आपके पास एक ही फाइल में है। अगर आपने ये Master PDF File डाउनलोड नहीं किया है तो अभी डाउनलोड करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है। सो हेलो बच्चा लोग, welcome back. और यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JEE Main 2021 August attempt में पूछे गए कम्युनिकेशन से रिलेटेड सारे क्वेश्चन। ठीक है, इस बार काफ़ी कंसिस्टेंसी देखा गया था, हर अटेम्प्ट में आपको एक क्वेश्चन इस चैप्टर पे था। तो आप समझ सकते हैं कि चैप्टर छोटा है, इजी है, तो आपका चार नंबर ज़रूर से पक्का हो सकता है। और अगर आपको इसको श्योर शॉट करना है तो ज़रूर से आप इस रिवीजन वीडियो को देखें। इसका लिंक आपको इस पीडीएफ में भी है और इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। बहुत कम से कम समय में आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। अगर आप इसे पहली बार भी पढ़ने वाले हैं तब भी ये वीडियो आपके लिए सफिशियंट है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन है। सवाल में हमसे कहता है an amplitude modulated wave is represented by this equation. ठीक, the modulating frequency in kilohertz will be how much. अब ये सवाल आपका डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड है। हमारे पास ये एक्चुअल फॉर्मूला होता है, तो अगर हम इन दोनों को आपस में कंपेयर करें तो आप समझ सकते हैं हमसे सवाल में क्या पूछा गया है, मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी। और मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी जो है वो यहाँ पे आपके सामने छुपा हुआ है, ओमेगा एम, राइट। यानी कि ये वाला जो टर्म होगा वो आपको हो जाएगा omega T. So this is your omega T, यानी कि ओमेगा एम कितना हो जाएगा, that is going to be your one two five six zero. अभी ये आपको ओमेगा है, लेकिन हमसे हर्ट्स में पूछा जा रहा है, किलो हर्ट्स में, तो हमें इसे एफ में कन्वर्ट करना होगा। So two pi F M is equal to one two five six zero, यानी कि F M is equal to one two five six zero divided by two into pi. Pi होता है थ्री पॉइंट वन फोर, यानी कि सिक्स पॉइंट टू एट। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम डेसिमल को हटा दें तो आप देख सकते हैं ये आपको कंप्लीटली कैंसिल हो जाएगा as two thousand two thousand hertz, which is nothing but your two kilo hertz. तो अगर हम यहाँ पे देखें सो ये आंसर हो जाएगा आपको सिंपली टू। ठीक है, चलिए let's move to the next question, question number two. तो आपका ये जो टावर एंटीना वाला सवाल है ये काफ़ी पूछा गया था। A transmitting antenna at top of a tower has a height of 50 meter and the height of the receiving antenna is 80 meters. ठीक है, what is the range of communication for line of sight mode? बढ़िया है, तो ये हमारे सामने फिगर है। जो 80 मीटर वाला है वो आपको रिसीविंग एंटीना है, तो इसको बोल देते हैं हम लोग 80 मीटर वाला हाइट, और ये आपका हो गया है 50 मीटर हाइट। ठीक है, अच्छा है, अगर हम इनके टॉप से टॉप को इस तरीके से कनेक्ट कर दे तो हमसे यही वाली लेंथ पूछी जा रही है। अब इसका फॉर्मूला हमें पता होता है और इसका भी फॉर्मूला हमें पता होता है, right. This is your D R and this is your D T. So हमसे सवाल में टोटल डिस्टेंस पूछा गया, यानी कि D R plus D T पूछा गया है। Now what is the value of D R? This is your two under root two, R is the radius of this planet which is Earth over here, 2r, and this is the height of the receiving antenna, so HR plus this is your 2r HT, height of the transmitting antenna. बढ़िया है। अब यहाँ पे आप वैल्यूज़ को सब्स्टिट्यूट कर दीजिए। हमें रेडियस ऑफ अर्थ दे रखा है 6400 किलोमीटर, तो इसको हम लोग किलोमीटर में ही रख रहे हैं। क्यों ऐसा कर रहे हैं सर? क्योंकि हमको चारों ऑप्शन भी किलोमीटर में ही दिया हुआ है। Now H R is equal to eighty, H R is eighty, तो ये आपका मीटर्स में है, तो क्यों ना सबसे पहले हम लोग इसको किलोमीटर में कन्वर्ट कर दें, तो 1000 से डिवाइड कर दिया, ठीक। सिमिलरली यहाँ पे भी हम लोग यही काम कर लेते हैं। So this is your 50 divided by 1000। Now you just need to calculate this. तो हम लोग यहाँ पे क्या देख सकते हैं, 0 0 0, ये तीनों आपका ख़त्म, double zero zero, this also goes away, right. तो यहाँ पे आपके सामने है 64 इंटू टू और एट सिक्सटीन होता है, तो दोनों ही आपका एक परफेक्ट स्क्वायर है। सो ये आपको फोर इंटू एट आ रहा है। प्लस यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो 64 का तो अंडर रूट हमको पता है 8, लेकिन टू इंटू फाइव टेन है, तो एट अंडर रूट टेन, तो ये आपको हो जाएगा 32 प्लस एट मल्टीप्लाइड बाई, अब आपको एग्जैक्ट, एग्जैक्ट रूट टेन भी नहीं पता होना चलेगा क्योंकि यहाँ पे चारों ऑप्शन काफ़ी दूर दूर है, तो आप अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं। रूट टेन को हम लोग मान लेते हैं 3.1 के आसपास। This is your 3.1, so this is your 32 plus this is your 24.8. So if you add this, this is going to be 56.8, which is very very close to option number 4. So this is the answer. ठीक है, चलिए let's move to the next question, question number 3. Similar pattern पे आपका एक और सवाल है। A transmitting antenna has a height of 320 meters and the receiving antenna is 2000 meter. The maximum distance between them for satisfactory communication in line of sight mode is D. तो हमसे D की वैल्यू पूछी जा रही है और अगेन किलोमीटर्स में ही पूछी जा रही है, है ना। हमसे फिर से ये वाली जो डिस्टेंस है वो पूछी जा रही है और हमें इन दोनों का इंडिविजुअल डिस्टेंसेस पता होता है, राइट। ये आपका रिसीविंग एंटीना हो जाएगा, ये आपका height of receiving antenna, this is the height of the transmitting antenna, this is your dr and this is your dt. तो हमसे यहाँ पे d पूछा जा रहा है, which is the total summation like this. Again, what is the value of dr? This is going to be your 2r hr plus 2 R H T. यहाँ पे हम लोग वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट करेंगे। हालांकि हमें यहाँ पे अर्थ का रेडियस नहीं दिया है, लेकिन आपको पता है कि क्या होता है, that is your 6400 kilometre. So 2 multiplied by 6400 kilometre, H R is your 2000। So this is your 2000 divided by 1000, क्योंकि हम लोग किलोमीटर्स में वैल्यूज़ को कन्वर्ट कर रहे हैं। 2 into 6400 multiplied by HT, and HT is your how much? 320. This is your 320 divided by 1000. Now simply calculate this. ये आपको ख़त्म हो जाएगा इस तरीके से, ये भी आपको कैंसिल आउट हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, 6400 का अंडर रूट हो जाएगा 80 और 2 इंटू 2 का अंडर रूट हो जाएगा 2, प्लस 64 का अंडर रूट हो जाएगा 8 मल्टीप्लाइड बाई 2 इंटू 32, अगेन 64 है तो ये भी 8 हो जाएगा। So this is your 160 plus 64, so this is your how much, this is your 224. So 224 kilometer. So the answer is going to be simply 224. ठीक है, चलिए let us see the next question, question number 4. अच्छा है, अब सवाल में क्या बोलता है, an antenna is mounted on a 400 metre tall building, what will be the wavelength of signal that can be radiated effectively, can be radiated by the transmission tower up to a range of 44 kilometer. ठीक है, अब आपने अगर, अ, थ्योरी पढ़ा होगा, हमारे नोट्स में भी लिखा हुआ है कि जो रिकमेंडेड हाइट होता है that is equal to lambda by 4। ठीक है, सो बेसिक यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है, जो आपका एच होना चाहिए that should be comparable to lambda, right. सिर्फ लैम्डा बाई 4 ही होना चाहिए ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। कभी-कभी आपका टावर का जो हाइट है वो लैम्डा बाई 2 भी होता है, कभी-कभी आपका ये 3 लैम्डा बाई 4 भी होता है, right, depending upon various situations. तो कहीं ना कहीं आपको एक बात समझ में आ रहा होगा कि ये जो लैम्डा है, ये जो लैम्डा है वो आपको हमेशा हाइट से तो भैया ज़्यादा ही होना चाहिए, राइट। आप देख सकते हैं ना, एच कभी लैम्डा बाई 2 है, एच कभी आपका 3 लैम्डा बाई 4 है, तो लैम्डा जो है वो आपका एच से ज़्यादा ही होना चाहिए, ये आपको मान के चलना है। अब यहाँ पे हमें जो टावर का हाइट है, राइट, एंटीना जहाँ रखा गया है वो 400 मीटर हाइट पे है, यानी कि जो वेवलेंथ होना चाहिए that should be more than 400 metre, at least ये कंडीशन तो मीट होना ही चाहिए। और ऑप्शन इस तरीके से दिया है कि आप इजीली ऑप्शन नंबर 2 को ही सेलेक्ट करेंगे। तो इस तरीके से इस सवाल को बेसिकली हैंडल किया जा सकता था, ठीक है। चलिए let's move to the next question, question number 5। If the sum of the heights of transmitting and receiving antenna in the line of sight of the communication is fixed at 160 meter, तो इस सिचुएशन में हमें क्या बोलता है कि मान लीजिए कि ये वाला आपका जो रिसीविंग एंटीना है इसका हाइट है एच आर, राइट, तो ये जो ट्रांसमिटिंग एंटीना है इसका हाइट हो जाएगा 160 माइनस एच आर, 160 minus HR. Then the maximum range of LOS communication, line of sight communication is dash kilometers. ठीक है, तो सबसे पहले हमें तो पता करना होगा कि इस एच आर की वैल्यू कितनी है, उसके बाद ही हम लोग आगे सवाल को बढ़ा सकते हैं। सो सिचुएशन तो वही है, सिचुएशन आपके पास वही है, ये है आपका वो, अ, this, uh, range of line of sight communication, total जो है ये डी होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं this D is equal to under root of two R H R plus under root of two R, और यहाँ पे एच टी की जगह हम लोग लिख सकते हैं 160 माइनस एच आर। ठीक है, 160 माइनस एच आर। एक काम करते हैं, इस एच आर को है ना सिंपली एक्स बोल देते हैं, राइट। तो थोड़ा सा लिखने में आसानी होगा, two R x plus under root two R one sixty minus x, and this is your D. ठीक, अब हमें सबसे पहले तो इस फंक्शन को मैक्सिमाइज करना है। मैक्सिमाइज करने का मतलब है कि इसको आप x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके ज़ीरो के बराबर कर दीजिए। क्लियर है एकदम? तो चलिए डिफरेंशिएट करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप इसको जब डिफरेंशिएट करेंगे तो ये तो है आपका रूट टू आर, ये तो कांस्टेंट है, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा one by two root x, ठीक है, plus again this is your root two R, one sixty minus x under root, इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा two root one sixty minus x multiplied by, यहाँ पे माइनस एक्स है तो एक माइनस वन भी आएगा, and this is equal to zero. ठीक है, अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखिए तो ये root two R, root two R आप कॉमन लेके जीरो में, में इसको मिला सकते हैं, इस टू और टू को भी आप हटा सकते हो। सो इसे हम क्या लिख सकते थे, I could have written this like one by root x, और इस वाले टर्म को राइट साइड ले जाओ, so one divided by one sixty minus x, cross multiply करके स्क्वायर कीजिए both sides, so one sixty minus x is equal to x, तो यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू जो है वो एटी आ रहा है, यानी कि इक्वल इक्वल हाइट है। एच आर एटी है तो आपका एच टी भी एटी ही हो जाएगा। तो आपको पता चल गया है कि दोनों का हाइट सेम होना चाहिए। अब सिंपली हमें इस डी की वैल्यू को दोबारा से सॉल्व करनी है। So D is equal to under root of two into sixty four hundred, right, और हमें आंसर निकालना है किलोमीटर्स में। तो हाइट जो है, जो कि 80 मीटर्स है, उसे हम पुट करेंगे 80 डिवाइडेड बाई 1000, और ये जो सेकेंड टर्म है ये भी सेम आने वाला है, तो इस पूरे को 2 से ही मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, एकदम अच्छा है। अब ध्यान से देखिए यहाँ पे आप लोग, तो ये ज़ीरो, ये ज़ीरो ख़त्म, ये तीनों ज़ीरो के साथ ये ख़त्म हो जाएगा। सो अंदर में आपका 64 है, सो 64 का अंडर रूट 8 हो जाएगा, 8 इंटू टू सिक्सटीन है, उसका अंडर रूट 4 हो जाएगा, और यहाँ पे 2 है। So this is nothing but your 64 kilometres. So the answer is simply 64। ठीक है, चलिए let's move to the next question, question number 6. यहाँ पे हमसे कहता है a bandwidth of 6 megahertz is available, is available for AM amplitude modulation transmission. If the maximum audio signal frequency used for modulating the carrier wave is not to exceed 6 kilohertz, 6 kilohertz, the number of stations that can be broadcasted within this band simultaneously without interfering with each other will be how much? तो जो number of stations that can be broadcasted is given by how much, ये जो आपका total bandwidth है which is 6 into 10 to the power 6 hertz, right, divided by यहाँ पे जो आपका बैंडविड्थ ऑफ मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी है, राइट, ये, ये क्या हो जाएगा, this 6 kilohertz is your FM, this is your 6 kilohertz. So what is the bandwidth? Bandwidth is your, bandwidth is your 2 times FM. तो ये आपको हो जाएगा 12 किलो हर्ट्ज। तो इसको 12 किलो हर्ट्ज से यहाँ नीचे में डिवाइड कर देंगे। So this is going to be how much, ये आपको हो जाएगा 2, ये आपको हो जाएगा 1000। So 1000 by 2 is equal to 500। So total number of stations that can be broadcasted is equal to five thou-, uh, 500, sorry 500। ठीक है, चलिए okay. Now let's see the last question of the session. Again a very easy question, लेकिन तभी इजी है जब आपको फॉर्मुलेस पते हैं, आपने कॉन्सेप्ट को थोड़ा बहुत तो ठीक से पढ़ा है। Question number 7, a carrier wave with amplitude of 250 volt is amplitude modulated by a sinusoidal baseband signal of amplitude 150 volt. ठीक है, तो हमें क्या-क्या दिया हुआ है, हमें AC दिया हुआ है दैट इज इक्वल टू 250, और हमें AM भी दिया हुआ है, AM this is your 150. The ratio of minimum amplitude to maximum amplitude for the amplitude modulated wave is 50 is to x. तो x की वैल्यू पूछी जा रही है, तो हमसे बेसिकली मिनिमम अपॉन मैक्सिमम का रेशियो पूछ रहा है। अब मिनिमम क्या होता है, minimum is your basically AC minus AM. ठीक है, जाके नोट्स में देखिए, वहाँ पे ग्राफिकली भी समझाया हुआ है। और मैक्सिमम होता है AC plus AM. So very simple, 250 minus 150 is your 100, 250 plus 150 is equal to 400। और ये जो रेशियो है हमसे सवाल में कहता है कि this is equal to 50 is to X, 50 by X के बराबर है ये रेशियो। तो ये आपका खत्म और एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपको simply 200। So here you have to put simply 200. ठीक है, so that's all for this session, and I hope you have, uh, actually understood the session, and if you have, then do subscribe to the channel, hit that bell icon so that you can, uh, you should never miss any of the updates, and, uh, like this video. We shall be meeting up in more such videos. Tab tak ke liye take care and bye bye.